C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षाची की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम कथा 12 पाठों की इस पुस्तक का अब प्रस्तुत है साथवा पाठ सोने का हिरन प्रिष्ट 41 राम को कुटी से निकलते देखकर माया भी हिरन कुलाचे भणने लगा राम को बहुत छकाया जाडियों में लुकता, छिपता, भागता वेह राम को कुटी से बहुत दूर ले गया राम जब भी उसे पकड़ने का प्रयास करते वेह भाग कर और दूर चला जाता हिरन चालाग था, वे इतनी दूर कभी नहीं जाता था कि पहुत से बाहर लगे राम के सारे प्रयास विफल हुए, वे हिरन को पकड़ नहीं पाए उन्होंने उसे जीवित पकड़ने का विचार त्याग दिया धनुश उठाया, निशाना साधा, और एक बान उस पर छोड़ दिया बान लगते ही हिरन गिर पड़ा धर्ती पर गिरते ही मारीच अपने असली रूप में आ गया मारीच ने माया से केवल अपना रूप नहीं बदला था आवाज भी बदल ली थी, अपनी आवाज राम जैसी बना ली थी धर्ती पर पड़े हुए वह जोड़ से चिल्लाया हा सीते, हा लक्ष्मन ध्वनी ऐसी थी, जैसे बान राम को लगा हो वह सहायता के लिए पुकार रहे हो बान का प्रहार गहरा था मारीज उसे अधिक देर तक सहन नहीं कर पाया वह छटपटाता रहा जल्दी ही उसके प्रान पखेरू उड़ गए रामन एक विशाल व्रिक्ष के पीछे खड़ा था वह प्रसन्य था, उसकी चाल सफल हो गई थी मारीज ने अपनी भूमी का अच्छी तरह निभाई थी अब तक सब कुछ वैसा ही हुआ जैसा उसे ने सोचा था उसे राक्षस अगंपन की बात याद आई सीता का हरन हो तो राम के प्रान निकल जाएंगे वह निशक्त हो जाएंगे वह अगले चरण की तैयारी में जुट गया मारीज की पुकार राम ने सुनी वह पासी थे उन्ही समझने में देर नहीं लगी की पुकार की मंशा क्या है मायावी मारीज की पूरी चाल उनके सामने खुल गई हेरन जान बूज कर भागता रहा उन्हें कुटिया से दूर ले जाने के लिए वह शडियंत्र का अगला चरण विफल करना चाहते थे उनकी चाल में तेजी आ गई थी ताकि कुटिया पहुँच सके प्रिष्ट बयालीज यहाँ पर एक चित्र दिया गया है इसमें राम, रावन, मारीच और हेरन दिखाए गए है प्रिष्ट तैंतालीज वह मायावी पुकार सीता और लक्षमन ने भी सुनी लक्षमन उसका रहस्य ततकाल समझ गए राम की तरह उन्होंने बान चढ़ा कर धनुष द्रढ़ता से पकड़ लिया चौकसी बढ़ा दी वे राक्षसों की अगली चाल का सामना करने के लिए तयार थे साथ ही राम का आदेश उन्हीं याद था उनके लोटने तक सीता की रक्षा लक्षमन की ओर से इसमें चूक की कोई संभावना ही नहीं थी सीता वह आवाज सुनकर विचलित हो गई घबरा गई दोड़कर कुठिया के द्वार पर आई उन्होंने लक्षमन से कहा तुम जल्दी जाओ जिस दिशा से आवाज आई है उसी ओर तुमारे भाई किसी कठिन संकट में फस गए है उन्होंने सहायता के लिए पुकारा है उनकी ऐसी कातर आवाज मैंने कभी नहीं सुनी जाओ लक्षमन जल्दी आप चिंता ना करें माते लक्षमन ने सीता को आश्वस्त करते हुए कहा राम संकट में नहीं है हो गी नहीं सकते उनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता हमने जो आवाज सुनी वह बनावटी है मायावी राक्षसों की चाल है मुझे कुटिया से दूर ले जाने के लिए आप निश्चिंत रहें भाई राम जल्दी ही आते होंगे सीता क्रोध से उबल पढ़ी लक्षमन का इस घड़ी में इतना शांत होना उन्हें समझ में नहीं आया राम की आवा सुनकर भी वे यहीं खड़े रहे सहायता के लिए नहीं गए सीता को इसके पीछे शड़ेंत्र दिखाए दिया लक्षमन की चाल लगा कि लक्षमन राम का भला नहीं चाहते उनकी हितैशी नहीं है चाहते हैं कि राम ना रहें मारे जाएं ताकि राजपाट उनका हो जाए उनकी रास्ते का कांटा निकल जाए तुम्हारा मन पवित्र नहीं है कलुशित है पाप है उसमें मैं समझ सकती हूँ कि तुम अपने भाई की सहायता के लिए क्यों नहीं जा रहे हो सीता ने यहां तक कह दिया कि कहीं वे भरत के गुप्तचर तो नहीं है सीता की बातों से लक्षमन को गेहरा आभात पहुचा उनका हिर्दय छलनी हो गया पर उन्होंने पलट कर उत्तर नहीं दिया सैयम बनाए रखा सिर्जुका कर सबचुप चाप सुन लिया वे सीता की पीड़ा समझ पा रहे थे केवल इतना बोले हे देवी यह राक्षसों का छल है खरदूशन के मारे जाने के बाद वे बौखला गए है किसी तरह हमसे बदला लेना चाहते है आप उनकी चाल मिन्ना आए वे कुछ भी कर सकते है मुझ पर विश्वास करें राम को कुछ नहीं होगा प्रिष्ट चवालीस यहाँ पर एक चित्र दिया गया है इस चित्र में रावन राम का अपरहन करके लिए जा रहा है यह दिखाया गया है प्रिष्ट पैंतालीस सीता का क्रोध और बढ़ गया क्रोध में आँखों से आसु बहने लगे यह भी लग रहा था कि कहीं लक्षमन की बात सहीं नहों यह डर था कि राम से बिच्छू ना हो उन्होंने कहा राम से बिचूड कर मैं नहीं रह सकती मैं जान दे दूंगी हे लक्षमन तुम उन्हें लेकर आओ लक्षमन राम के लिए राम की आज्या का उलंगन कर रहे थे उन्होंने सीता को प्रणाम किया और राम की खोज में निकल पड़े लक्षमन के जाते ही रावन आप पहुचा तपस्मियों जैसा जटा जूट वैसे ही वस्त्र सीता ने साधू समझ कर उसका स्वागत किया रावन ने सीता के स्वरूप, संसकार और साहस की प्रशंसा की उसने सीता का परिचय प्राप्त करने के बाद कहा सुमुखी, मैं रावन हूँ, राक्षसों का राजा लंका देपती, मेरा नाम लेने पर लोग थर-थरा उठते हैं लेकिन तुम सुन्दरी हो, सबसे अलग हो तुम्हारे लिए मैं स्वयम चल कर आया हूँ मेरे साथ चलो, सोने की लंका में रहो, मेरी रानी बन कर सीता क्रोधित हो उठी, कहा मैं प्राण त्याग दूँगी, लेकिन तुम्हारे साथ नहीं जाओंगी मैं राम की पत्नी हूँ, वे महा बलचाली है तुम्हें उनकी शक्ति का अनुमान नहीं है तुम चले जाओ, नहीं तो तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा रावन ने सीता की बात अनसुनी कर दी खीच कर उन्हें रत में वैठा लिया सीता प्रयास करती रही, पर रावन के चंगुल से मुक्त नहीं हो सकी स्वयम को असहाय पाकर वे विलाप करने लगे हा राम, हा लक्ष्मन, पुकारती रहे रावन का रत लंका की ओर उड़ चला मार्ग में वे पशूओं, पक्षियों, परवतों, नदियों से कहती जा रही थी कि कोई उनके राम को बता दे, रावन ने उनका हरण कर लिया है गिद्ध राज जटायू ने सीता का विलाप सुना उसने उची उडान भरी, रावन के रत पर हमला कर दिया व्रिद गिद्ध राज ने रत क्षत विक्षत कर दिया रावन को घायल कर डाला क्रोध में रावन ने जटायू के पंक काट दिये जटायू अब उड़ नहीं सकता था, वे सीधे धर्ती पर आगिरा रावन का रत तूट गया था, उड़ान नहीं भर सकता था उसने ततकाल सीता को अपनी बाहों में दवाया और दक्षिन दिशा की ओर उड़ने लगा सीता को लगा कि अब संभवतह कोई उनकी सहायता नहीं कर पाएगा उनका बचाव केवल एक ही था, राम को किसी तरह समचार मिल जाए प्रिष्ट 46 उन्होंने अपने आभूशन उतार कर फेंकना प्रारंब कर दिया आभूशन वानरों ने उठा लिये उन्हें आशा थी कि वानरों के पास ये आभूशन देखकर राम समझ जाएंगे उन्हें पता चल जाएगा कि सीता किस मार्ग से गई है रावण ने सीता को आभूशन फेकने से नहीं रोका उसे लगा कि सीता शोक में ऐसा कर रही है कुछ ही समय में रावण लंका पहुँच गया वह अपने धन वैभव से सीता को प्रभावित करना चाहता था उन्हें लेकर वह सीधा अपने अंतापुर में गया राक्षसियों को सीता की निगरानी करते रहने को कहा और बाहर निकल गया थोड़ी देर में वैं फिर लोटा सीता को घूरते हुए उसने कहा सुन्दरी मैं तुम्हें एक वर्ष का समय देता हूँ निर्ने तुम्हें करना है मेरी रानी बनकर लंका में राज करोगी या विलाप करते हुए जीवन बिताओगी सीता बार बार रावन को धिकारती रही राम का गुणगान करती रही रावन को क्रोध आ गया तुम्हारा राम यहां कभी नहीं पहुँच सकता तुम्हें कोई नहीं बचा सकता तुम्हारी रक्षा केवल मैं कर सकता हूँ मुझे स्विकार करो और लंका में सुख से रहो पापी रावन राम तुझे अपनी दृष्टी से जला कर राख कर सकते हैं उनकी शक्ती देवता भी स्विकार करते हैं मैं उस राम की पत्नी हूँ जिसके तेज और पराक्रम के आगे कोई नहीं ठहर सकता तेरा सारा वैभव मेरे लिए अर्थ हीन है तुने पाप किया है राम के हाथों तेरा अंत निश्चित है राम की इतनी प्रिशंसा सुनकर रामन कुछ चिंतित हो गया उसने सोचा घर दूशन को माने वाला अवश्य शक्ती चाली होगा उसने ततकाल अपने आठ सबसे बलिष्ट राक्षसों को बुलाया कहा तुम लोग पंचवटी जाओ राम और लक्षमन महीं रहते हैं उनका एक-एक समचार मुझे मिलना चाहिए दोनों पर निगरानी रखो मौका मिलते ही उन्हें मार डालो उधर सीता को पाने के लिए रामण ने अपनी योजना बदली उन्हें अन्तापुर से निकाल कर अशोक वाटिका में बंदी बना दिया गया पहरा कड़ा कर दिया गया राक्षसों, राक्षसियों को स्पष्ट निर्देश थे सीता को किसी तरह का शारिरिक कष्ट ना हो इसके मन को दुख महँचाओ, अब मानित करो लेकिन सीता को कोई हाथ ना लगाए प्रिष्ट, सैंतालीज रामण ने सब कुछ किया पर सीता का मन नहीं बदला वे बार बार राम का नाम लेती थी शेरों के बीच हिरने की तरह बैटी रहती थी डरी, सहमी, रो रो कर दिन काट रही थी सोने के हिरन ने उन्हें सोने की लंका में पहुचा दिया था यहां से उन्हें राम ही बचा सकते थे इसी के साथ कक्षा छे की पुस्तक बाल राम कथा का यह पाट सोने का हिरन यहां समाप्थ हुआ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. नई दिल्ली भारत